हाई स्कूल मुख्य परीक्षा 2022, विषय गणित, कक्षा दसवीं, सभी प्रश्न अनिवार्य है। सभी दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं। सही विकल्प चुनकर लिखना है, पूरा का पूरा मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, किसी प्रकार की गलती नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। देखिए बिल्कुल ब्लूप्रिंट के आधार पर है दोस्तों, पेपर जो है पूरा का पूरा है ये। अब यहाँ पर साथियों ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे दोस्त बार बार लाइव चैट में कमेंट करते रहते हैं, मैं आप सभी दोस्तों के कमेंट पढ़ता रहता हूँ। बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि पेपर नहीं आया था हिंदी का। मैंने आपको कई बार बता चुका है कि हिंदी का पेपर आया था या नहीं आया था, और आया था तो कितना आया था। आप कमेंट बॉक्स में जाइए और या डिस्क्रिप्शन में जाइए और टेलीग्राम चैनल के ऊपर हमारा ब्लॉग वाला चैनल है, उसके नीचे आपको लिंक दे रखी है ब्लॉग वाली, जिन बच्चों से बात की थी उनका वीडियो आप देख सकते हैं। ठीक है, सब पता आपको चल जाएगा जो भी ये बात बोल रहे थे। देखिए क्वेश्चन पेपर बता रहा हूँ यहाँ पर पूरा एक से लेकर तेईस तक हल आपको मिलने वाला है। सभी दोस्त ध्यान दीजिएगा, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सभी दोस्त टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला देखेंगे, छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ होगा। दोस्तों छियानवे और चार सौ चार का जो एच सी एफ होगा वो होगा चार, चार आपका करेक्ट आंसर होगा। बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्यक है, तो इसमें आपका ऑप्शन देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन की। समीकरण निकाय में यदि A one upon A two equal B one upon B two बराबर नहीं है C one upon C two हो तो हमें क्या प्राप्त होगा दोस्तों? इसमें आपका जो राइट आंसर होगा, जितने भी दोस्त लाइव क्लास में जुड़ रहे हैं सभी इसका आंसर बताएंगे। इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करके बता देंगे। प्रश्न नंबर तीन, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे, जल्दी से आंसर बताएं सभी। आप सभी दोस्तों के कमेंट दे के जा रहे हैं, फालतू कमेंट करने वाले को चैनल पर कभी विजिट नहीं कर पाओगे, ब्लॉक कर दिया जाएगा, ध्यान रखिएगा। ब्लॉक एक बार कर दिया तो कभी भी वीडियो नहीं देख पाओगे, ध्यान रखिएगा। तो सभी बच्चे सोच समझ कर बात करें, फालतू बात ना करें, जिसको पढ़ना है वो पढ़े, बाकी छोड़कर चले जाए क्लास को, कोई हल प्राप्त नहीं होगा। आपका राइट आंसर हो जाएगा कोई हल प्राप्त नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C के शून्यक अल्फा एवं बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसमें आपका जो राइट आंसर होगा जल्दी से सभी दोस्त कमेंट करके बताएंगे। बिल्कुल लगा लीजिए आपका माइनस बी अपॉन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में हम देखेंगे द्विघात समीकरण में मूलों की अधिकतम संख्या होगी, तो मूलों की अधिकतम संख्या आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो। किसी समांतर श्रेणी का सर्वांतर हो सकता है, तो ये होगा दोस्तों उपरोक्त सभी, धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य भी हो सकता है। अब बात करेंगे हम रिक्त स्थानों की। देखिए वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। सभी स्टूडेंट जितने भी हमारे विद्यार्थी क्लास में लाइव क्लास में जुड़ रहे हैं, एक बार अपने सभी दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। पूरे पूरे चांस है, मैं तो ये कह रहा हूँ कि आपको ये रियल मानकर चलना ही नहीं है, ठीक है। आता है तो पूरा का पूरा छपेगा दोस्तों, और नहीं आता है तो मोस्ट समझकर पढ़ लीजिए, ठीक है दोस्तों। मैं ये नहीं कह रहा हूँ क्योंकि मैंने कोई पेपर नहीं बनाया है, आपका आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन है तो आपके class 10th का मैथ्स ही। अगर आते हैं, यदि ये वाला क्वेश्चन आया तो यहाँ पर मैं आंसर बता रहा हूँ, आपको किसी प्रकार की गलती नहीं करना है। सभी दोस्त ध्यान दें, बार बार कमेंट ना करें किसी भी प्रकार का फालतू। मैं आपको स्पष्ट कर देता हूँ, आ जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ लीजिए, पढ़ने से कोई नुकसान नहीं होगा। आंसर आएंगे पेपर में तो आप सब सही कर दोगे, ठीक है। जल्दी से पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे रिक्त स्थान का और कमेंट करके मुझे बताएंगे।
खाली स्थानों में आपको किसी प्रकार की गलती नहीं करना है। बहुपद A x square minus seven x minus nine में शून्यकों का गुणनफल होगा। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो खाली स्थान में आप लिख लीजिए nine minus upon A, sorry two, ठीक है, टू आपका करेक्ट आंसर होगा। तो ये आपको खाली स्थान में इसमें भरना है। दूसरा देखेंगे, दो समीकरणों को जोड़कर या घटाकर हल करने की विधि जो कहलाती है वो कहलाती है विलोपित विधि, ठीक है, आप लिख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो का विविक्तिकर है। सभी दोस्तों जल्दी से इसका राइट आंसर बताएंगे कमेंट बॉक्स में। जितने भी दोस्त लाइव क्लास में देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर तीसरे का आंसर बताएंगे। तो इसका आंसर आप लिख लेंगे थर्ड वाले का।
डी बराबर B square minus four A C आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चौथा देखेंगे, यदि A B C A P में है तब बी को ए और सी को कहते हैं। दोस्तों सर्वांतर इसमें आपका सर्वांतर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, सभी वर्ग होते हैं तो सभी वर्ग जो होते हैं वो होते हैं समरूप, ठीक है, समरूप आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा, सबसे बड़ी भुजा जो होती है दोस्तों वो होती है कर्ण। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, यदि एक बिंदु का y निर्देशांक जीरो है तब वो अक्ष पर स्थित होगी। जल्दी से मुझे बताएंगे कौन कौन आंसर दे रहे हैं, जल्दी से बताइएगा। तो इसमें भर लीजिएगा x माइनस अक्ष आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो सभी दोस्तों लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जोड़ी देखेंगे, जोड़ी मिलाइएगा, जोड़ी हंड्रेड परसेंट आना है और ये ऐसी की ऐसी ही जोड़ी आपको देखने को मिलेगी, ध्यान रखिएगा सभी दोस्त। जल्दी से जोड़ी मिला लेंगे सभी दोस्त। Sec square A minus tan square A, तो इसको आप वन से मिलाएंगे और टेन इसको मिलाएंगे आप sec theta upon cos theta. Cos forty five degree इसको आप मिलाएंगे one upon under root two. Tan sixty degree इसको आप सभी दोस्त मिला लेंगे अंडर रूट थ्री और cosec ninety degree minus theta इसको मिलाएंगे आप सेक से और उसके बाद tan ninety degree minus theta इसको मिलाएंगे कोट थीटा। चलिए आगे बढ़ जाएंगे, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देखेंगे सभी दोस्त, गलती नहीं करना किसी प्रकार की। देखिएगा, यदि ए और बी दो प्राकृतिक संख्या है तब उनके एच सी एफ और एल सी एम में क्या संबंध होगा। तो दोस्तों इनके बीच क्या संबंध होगा ये आपको बताना है। जल्दी से सभी दोस्त जितने भी लाइव क्लास में देख रहे हैं वो सभी इसका कमेंट करके बताएंगे पहले क्वेश्चन का, उसके बाद में आंसर आपको देखने को मिलेगा। जल्दी से सभी दोस्त बता देंगे। तो यहाँ पर लिख ही लीजिए आप एल सी एम और एच सी एफ, ये आपका राइट आंसर एफ है, ये ध्यान रखिएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला दूसरा देखेंगे, बिंदु ए वन टू एवं बी थ्री फोर को मिलने वाली रेखा के मध्य बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे? तो दोस्तों इस बिंदु के जो निर्देशांक होंगे वो होंगे टू थ्री, आपका राइट आंसर होगा। अगला देखेंगे, किसी वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में जरूर देखने को मिलेगा। तो इसमें आप क्या लिख लेंगे, अनंत। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन का सूत्र आपको बताना है। जल्दी से सभी दोस्त सूत्र मुझे सेंड करेंगे, इसमें लाइव चैट में जल्दी से बता देंगे सभी दोस्त। हम्म, इसका आंसर लिख लीजिए आप, four upon three pi R cube. ठीक है, आप लिख सकते हैं। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, आर त्रिज्या वाले बेलन का आयतन का सूत्र। तो इसमें आप लिखेंगे पाई आर स्क्वायर एच. ठीक है, ये आपके राइट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद में अगला क्वेश्चन आप सभी दोस्त देखेंगे, किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता पी ए है तो उसके ना घटित होने की प्रायिकता क्या होगी? क्वेश्चन नंबर छः जल्दी से आप देखेंगे और आंसर बताएंगे।
तो दोस्तों इसका आंसर आप राइट सभी लगा लीजिए जल्दी से। वन माई वन माइनस लगाएंगे आप सभी दोस्त, वन माइनस पी कोष्टक में आपको बी लगाना लिखना है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाएगा। छठा सातवां देख रहे देखेंगे, आंकड़ों में सर्वाधिक बारंबारता वाला पद क्या कहलाता है? तो उसे हम बहुलक कहते हैं, आप सभी जानते हैं। अच्छे से लिख लीजिएगा, इन आंसरों को बार बार पढ़ते रहें क्योंकि दो से तीन दिन अभी आपके पास शेष बचे हैं, उनमें आपको कंप्लीट करना है। देखिए सत्य फत्य की बात करेंगे, सभी क्वेश्चन भी नीचे मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए भाज्य बराबर भाजक गुणित शेषफल प्लस भागफल। ठीक है, तो राइट है आपका। तो यहाँ पर समय न लेते हुए मैं आपको ये भी आपका बता देता हूँ, सही ही है। तीसरा भी आपका सही है, चौथा भी आपका सही है, ये आपका असत्य है। क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो उस वृत्त की त्रिज्या दो मात्रक होगी, तो ये भी आपका सही है। यहाँ पर ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी दोस्तों कह रहे थे कि मोस्ट इम्पोर्टेंट ही बता दीजिए, तो कम से कम इन्हें मोस्ट इम्पोर्टेंट मानकर जल्दी जल्दी याद कर लीजिए, इनको लगा लीजिए दोस्तों, लगा लगा कर देख लीजिए, वहाँ पर भूलना नहीं है आपको। बहुत ही महत्वपूर्ण है आपकी 22 तारीख को होने वाले पेपर के लिए। एक भी प्रश्न नहीं छोड़ना है। जिस भी प्रश्न को करने में आपको दिक्कत आए कमेंट करके बता दीजिएगा, उसके ऊपर आपको वीडियो मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 देख सकते हैं, 16 देख सकते हैं, बिल्कुल ब्लू प्रिंट के आधार पर। आगे क्वेश्चन देख सकते हैं आप सभी, 19, 20, 21, 22 देख सकते हैं और तेईसवां प्रश्न ये आपकी स्क्रीन पर लास्ट क्वेश्चन था। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, आगे भी इसी प्रकार अपडेट पाना चाहते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा आने वाली वीडियो को पाने के लिए। अपने सभी फ्रेंड्स को इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। धन्यवाद आप सभी का। मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।